हेलो बच्चों, हेलो, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, welcome. नमस्कार भैया, गुड आफ्टरनून। बच्चों, सबसे पहले आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Republic Day to all of you. शुक्रिया बेटा। आज अपने भारत का बहुत बड़ा पर्व, राष्ट्रीय पर्व जो धूमधाम से मनाया जा रहा है, 72th, yes बेटा, 72वें रिपब्लिक डे की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, कोटि कोटि बधाई। सब बच्चे बेटा कंफर्म कर दीजिए, आप तक मेरी आवाज ठीक से आ रही है ना? ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए बच्चों, एक बार मुझे इतना बता दो बेटा, जो टॉपिक आप लोग पढ़ रहे हो, जो बातें आप लोग पढ़ रहे हो, क्या ठीक ठाक आपको पल्ले पड़ रही हैं? मिश्रण हमने पूरा कर लिया था और Alligation के कुछ पॉइंट, कुछ बातें आपको समझा दी बेटा। ये हमारा पहला पोस्टर ही आ गया बच्चों। 26 जनवरी के लिए आपको हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी रिपब्लिक डे। बच्चों, Alligation टॉपिक में मैंने आपको जो शीट प्रोवाइड करवाई थी 100 क्वेश्चन की, मैं बेटा उम्मीद करता हूं कि 100 क्वेश्चंस को आप सबने पूरा कर लिया होगा। कुछ बचा क्यों है भाई? सवाल तो बेटा कोई रहना नहीं चाहिए भाई। बेटा उनमें तो कोई ऐसा सवाल नहीं है ना जो ना हो पाए आपसे। जितना कंसेप्ट आपको समझाया गया था, जितनी बातें बेटा आपको बताई गई थी, जितने पॉइंट आपको एक्सप्लेन किए गए थे, उनके बिहाव पर हर एक क्वेश्चन बन जाना चाहिए। अच्छा, ये 97 नंबर सवाल क्या है भाई, बताओ भी कोई एक बार। 97 में आपको डाउट आ रहा है बच्चों, 97 सवाल है क्या? भेज पाएंगे मुझे कोई एक बार? मुझे वो Alligation 1 की शीट को ऐड करना पड़ेगा। चलो मैं कर ही लेता हूं भाई, रहने दो आप। Alligation 1 की शीट को मैं ऐड कर लेता हूं और उसका 97 नंबर सवाल बच्चे दो दिन ने कह दिया, तो देख लेते हैं भाई क्या सवाल है। एक मिनट रुक जाओ भैया, ये है यही सवाल है बच्चों क्या? तीन मिश्र धातुएं ए बी सी कॉपर की प्रतिशतता 80, 75 और 70 है, टिन इतना है और शेष निकल है। इनका 10 किलो, 15 किलो और 50 किलो मिला दिया तो मिश्रण में कॉपर, टिन और निकल का अनुपात ज्ञात करो। बच्चों एक छोटी सी मुझे बात बता दो अभिषेक जी, मैं उस टाइप के बेटा सवाल कई करवा चुका हूं, तो अब उनमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए भाई। एक सवाल मैंने ड्रॉप करवाया था तो उस जैसे सवाल मैंने कई करवा दिए थे। क्या आप जानते हैं बेटा कॉपर है, टिन है और क्या है अपने पास, निकल है, तीन चीजें, ठीक है। तो आपने ये बताया, आपने ये समझाया मुझे कि सर फर्स्ट वाले में ए धातु में कॉपर है 80%, बी में कॉपर आ रहा है 75% और सी में कॉपर आ रहा है 70%। ये कॉपर का वेटेज है बच्चों, ओनली कॉपर की बात की गई। टिन है 10 किलोग्राम, इसमें टिन है, सॉरी 10 किलोग्राम नहीं, सॉरी 15%, टिन है 15%, इसमें टिन है 15% और इसमें टिन कितना है 25%। ये तीनों बेटा आपने टिन का वेटेज दे दिया, ये तीनों ने आपने टिन की बात कर दी। निकिल कितना है बेटा? निकिल देखो बाकी बचा निकिल है क्या, फर्स्ट वाले में 5, 75 और 15 90 यानी 10, 95 यानी 5। क्या इतनी बात सबको क्लियर है? ये हमने परसेंट निकाल लिया कि आखिर टिन कितना है, निकल कितना है और बात कितनी है, ये वाला क्लियर है भाई? कोई डाउट तो नहीं है इस बात में? अब क्या है देखो, फर्स्ट वाले का आपने लिया है 10 किलोग्राम। बच्चों फर्स्ट वाली बात है ना, फर्स्ट वाला पॉइंट है ना, तीनों को चलो मैं अलग करता हूं। ये वाली धातु जो ए है ये आपने उठाई है 10 केजी। दूसरी वाली बात आपने ये धातु उठाई है 15 किलोग्राम। तीसरी धातु आपने उठाई है बेटा 50 किलोग्राम। और बच्चों देखो, अगर मेरी बात पे गौर करना, अगर मैं आपको लास्ट में ना इनकी क्वांटिटी पूछता, इनकी क्वांटिटी कॉपर बताओ कितने किलोग्राम होगा या टिन कितने किलोग्राम होगा, तो आपको किलोग्राम लेकर चलना पड़ेगा, जरूरी बात है। आपको 10 किलो 15 लेना पड़ेगा। लेकिन मुझसे रेशो पूछा गया, रेशो, तो क्या मैं 10 15 50 को सिंप्लीफाई करके रेशो ज्ञात कर सकता हूं क्या? बताओ बताओ बताओ। मतलब ये चीजें आप कैसे मर्जी कर लो, इनमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मैं इनको 5 से काट लूंगा तो भी फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं इनको 100, 150 और 500 मानूंगा तभी फर्क नहीं पड़ता। बच्चों रेशो की बात की गई है ना, तो रेशो में बताओ ऐसा मान सकते हो क्या, रेशो में ऐसा कह सकते हो क्या, कोई फर्क नहीं पड़ता, 100, 150, 500 को क्या दिक्कत आ रही है?
अब मुझे तीनों का अनुपात निकालना है, तो आप मुझे एक छोटी सी बात समझाना बच्चों, मैं ये चेक कर लेता हूं कि आखिर मुझे कॉपर कुल कितना मिलेगा। देखो चारों ही ऑप्शंस में कॉपर अलग अलग है, तो क्यों ना मैं कॉपर का रेशियो डायरेक्टली ज्ञात कर लेता हूं, आप मेरी बात समझ जाओगे। कॉपर बताओ फर्स्ट वाले में आपको 80 किलोग्राम मिलेगा क्या? 80 किलोग्राम, 100 किलोग्राम का 80% है बेटा। आपने कहा जी हाँ सर कोई दिक्कत नहीं है। 150 का 75% है बेटा। अरे भैया 150 का अगर 75% करता हूं, 75%, तो 150 का 75% कितना आएगा बताओ भाई? बालक एक चीज को माइंड में समझ के चलो, एक चीज को माइंड में ऑब्जर्व करके चलो। 150 का 75% चेक करना है 3/4, तो आपने इसमें से कम करेंगे आप 37.5, ये आ गया जी 112.5 प्लस 500 का 70% बेटा आएगा 350। क्या इतना कॉपर बनना चाहिए? क्या इतना कॉपर आ जाएगा बच्चे? और ऐसे ही मैं टिन ज्ञात कर लूंगा बच्चों, ऐसे ही मैं निकल ज्ञात कर लूंगा, तीनों चीजों को मैं अलग अलग ज्ञात कर लूंगा, आपका रेशो बन जाएगा। बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही आसान है, कोई बेटा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। क्या बताओ अब कर पाओगे क्या भाई? ऐसे देखो टिन निकालना है, टिन इसमें से आएगा 15 केजी, इसमें से आएगा 22.5 केजी, और ऐसे ही बेटा इसमें से टिन आएगा 500 का 25% है, 125 केजी आएगा। तो तीनों चीजों में आपने टोटल मात्रा निकाल ली, अब एडजस्ट कर पाओगे ना, हो जाएगा बेटा। ये होते हैं सिंपल सवाल, इन पर ना कोई आप Alligation का कंसेप्ट नहीं लगाओगे, इन पर डायरेक्ट आपको बात समझनी है, सिर्फ आपको बात का मतलब समझना है। तो बच्चों अब मैं चलता हूं जी Alligation के पार्ट नंबर 2 पे। एक बार मेरी बात को समझ लेना सब बच्चे, एक बार मेरी बात को बेटा माइंड में सेव कर लेना। Alligation का सेकंड पार्ट आज हम करने वाले हैं, क्या है हिमांशु भाई? उनको बहुत पहले करवा चुके हैं यार, उन पीडीएफ को बेटा रिवाइज कर लेना यार। अब बेटा वही सवाल अगर बार बार करते रहेंगे तो आगे कैसे बढ़ पाएंगे यार। जो स्टार्टिंग के आपने 100 क्वेश्चन किए, जो 100 के आपने बेटा क्वेश्चन किए थे ना, इनमें मैंने आपको ये मान के चलो अभी प्री तक के लेवल की सारी बातें बता दी। कोई प्री का पेपर करोगे तो वहां तक का पूरा पॉइंट हमने कर लिया। मैंने आपको ये भी बता दिया कि Alligation का बेस आखिर क्या होना चाहिए, Alligation आखिर किस प्रकार काम करता है, Alligation में कौन कौन से टर्म आपको ज्ञात करनी पड़ सकती हैं और किस तिकड़म से, किस जोड़ तोड़ से आप उस तिकड़म को सॉल्व करेंगे। लेकिन अब थोड़ी सी बात आती है जी हायर लेवल की। देखो बच्चों, हाई लेवल में क्या होगा, जाहिर सी बात है कोई लेवल हाई अगर होता है ना तो उसमें बेसिक बातों का कई बार यूज कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको ये बताया भी एक क्वेश्चन है थोड़ा सा डिफिकल्ट। तो डिफिकल्ट क्वेश्चन क्या होता है, उसमें डेटा को थोड़ा घुमा फिरा के पेश करते हैं। तो आज जो मैं सवाल करने वाला हूं ना, इनमें आपको बातें समझ में आएंगी। इस बात के लिए जरूरी है कि आप पार्ट 1 नंबर 1 पर सब बच्चे कंफर्ट हो, पार्ट नंबर 1 पर लगभग जानकारियां आपकी क्लियर हो। तो सब बच्चे पार्ट 2 पढ़ने को रेडी है बेटा, स्टार्ट करें भाई। सब लिख दो यस एक बार, ताकि हम कहानी को स्टार्ट कर पाए। और Alligation का हाई लेवल क्या है आपको ले जाए बेटा। मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं कि जितना Alligation आपको हम पढ़ाएंगे बेटा, उसको पढ़ने के बाद में आप मेंस तक के सवाल कर सकते हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। आजकल बच्चों पता है क्या हो गया ना, आजकल प्री और मेंस में फर्क नहीं है क्या, आजकल प्री का लेवल भी अच्छा आने लग गया है। तो आपको ये बातें माननी है भी, ये बातें प्री में भी काम आ सकती हैं ना, मेंस तो फिर काम आएंगी आएंगी, वो कोई डाउट ही नहीं है। जैसे सुनो, ये पहला क्वेश्चन बड़ा इजी है, बड़ा सिंपल है। मैंने कुछ क्वेश्चन उस शीट के भी लिए हैं बेटा, कुछ बातें उस पॉइंट की भी लिए हैं। क्या बताइए ये बातें आपको समझ में आ रही होंगी। 50 है, 60 है, ये 30 किलो है, 63 पर बेचने पर 16 से ही 2/3% का लाभ हो। क्या दोस्तों इतनी बात आपको समझ में आ रही है कि इस चीज का मतलब होता है 1/6। मतलब मैं ये कह सकता हूं ये चीनी 50 वाली, ये चीनी चाय 60 वाली, 63 जो है ये 7 की वैल्यू है और 6 करूंगा, ये यहां पे 54 आएगा बेटा, इस साइड में आएगा 6, इस साइड में आएगा 4। दोस्तों वैल्यू आएगी 3:2। आपने कहा जी हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वाली चाय अगर 60 किलो है तो सेकंड वाली चाय आपको 40 kg माननी चाहिए क्या? बोलो हाँ। ये कंसेप्ट हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, ये कंसेप्ट हमने बहुत बढ़िया से पढ़ लिया, इनमें आपको सॉल्व करने में डाउट नहीं है। हालांकि 16 से ही 2/3 को अगर नहीं समझ पा रहे तो परसेंटेज करने के बाद कर पाओगे, उनमें आपको दिक्कत कभी नहीं आएगी यकीनन। आसान सवाल, आसान सवाल, आसान क्या था? अच्छा सॉरी, यहां पर ये क्वांटिटी 60 किलो नहीं है, सॉरी ये क्वांटिटी बेटा 60 केजी नहीं है, ये क्वांटिटी 30 किलोग्राम है, सॉरी ये क्वांटिटी कहा था 60 रुपए प्रति किलोग्राम की चाय के 30 किलोग्राम, इसका ये 30 केजी है, 30 तो ये 45 हो गया, एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। ये अगर 30 है तो ये 45 हो गया, वो तो एक रेशो की बात है, वैल्यू सिस्टम की बात है। आपको एक वैल्यू मिल गई तो सेकंड ज्ञात करने में कोई दिक्कत नहीं है, चलो कोई बात नहीं।
आप बताओ बेटा, इस क्वेश्चन को पढ़कर इसमें क्या ज्ञात करना है भैया आपको? इसमें क्या चीज ज्ञात करनी है? प्रॉफिट। प्रॉफिट तब ज्ञात करोगे ना जब आपको मीन वैल्यू पता लगेगी। प्रॉफिट तभी ज्ञात करोगे जब आपको मीन वैल्यू मिलेगा। यानी इस सवाल में आप देखते ही ये समझना स्टार्ट कर दो, ये 60 है, ये 105 है दोस्तों, ये 7:2 में मिलाया गया, खत्म बात। जब इतनी बात आपको पता लग गई, आपको पता है 45 काटूंगा, ये 35 और ये 10 आएगा, 70 आएगा बेटा। ये 70 आप जितनी तेज ज्ञात कर पाओगे ना, ये 70 आप जितनी फास्ट ज्ञात कर पाओगे ना, आप गणित में उतना कंफर्ट फील करोगे बच्चों, आप मैथ को उतना बढ़िया से स्टार्ट करोगे। ठीक है, अब 70 रुपए में चाय पत्ती लाकर तुम 100 रुपए में बेच रहे हो, क्या 30 रुपए का लाभ कमा रहे हो 70 रुपए पे? बोलो बेटो। एक जीरो से एक जीरो कट गई बेटा, 300/7 आएगा, तो ये आपके सवाल का उत्तर आ गया 42 सही 6/7। कोई दिक्कत नहीं। बच्चों मेरी एक बात समझना, मैं तुम्हें कुछ बातें बता रहा हूं बड़ी जरूरी आपके काम की। आपका जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया रेशो एंड प्रपोर्शन, ठीक, एक टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया मिक्सचर, एक टॉपिक आपको मैं पढ़ा रहा हूं Alligation. ये वो टॉपिक हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन 100% आते हैं, हमेशा आते हैं। कुछ ऐसे टॉपिक है जैसे एज हो गया, जैसे पार्टनरशिप हो गया, तो इनसे ना पेपर में सवाल कम आते हैं। कम क्यों आते हैं कि इनमें बहुत ज्यादा क्वेश्चन का वेरिएशन नहीं बनता, इनकी वैरायटी बहुत कम आती है। तो मैं आपको पहले पहले वो टॉपिक करवाऊंगा जो ज्यादा काम आते हैं, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर अगर पॉसिबल हुआ बेटा मैं आपको एज और पार्टनरशिप है ना, इन टॉपिक को पढ़ा दूंगा यूट्यूब पे इस क्लास से एक्स्ट्रा, ताकि आप एग्जाम से पहले पहले इनको भी कवर कर पाए, ये भी बात समझ जाए। लेकिन पहले आप वो टॉपिक करो, जैसे मान लो रेशियो है, प्रपोर्शन है, मिक्सचर है, Alligation है, परसेंटेज है, SI, CI, profit loss, time and work, pipe and cistern, average और टाइम स्पीड डिस्टेंस। अगर आप इनको पढ़ोगे ना तो इन पर आपका लेवल ज्यादा कंफर्ट होगा, इन पर आप ज्यादा अच्छे से पेपर में कमांड कर पाओगे। बाकी टॉपिक हम सारे करेंगे, कोई छोड़ेंगे नहीं बेटा, काम सारे करेंगे, लेकिन चलेंगे स्टेप बाय स्टेप, चलेंगे एक एक करके। 35 किलोग्राम प्रति किलोग्राम, अरे मैं कह तो रहा हूं कि सारे पढ़ाऊंगा भाई, लेकिन मैं चलूंगा सीक्वेंस के हिसाब से, सिस्टम के हिसाब से। 35 किलोग्राम ये हो गया, इसका रेट भी दिया है, इसका रेट भी दिया है और एवरेज का रेट भी दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, सवाल कर पाएंगे, बड़ा सिंपल है ये।
इस सवाल को मुझे पढ़ के बताओ इसे किस प्रकार करना चाहिए। ये मिश्रण का सवाल है या बताओ Alligation का सवाल है? बेटा ये आपको ना अब क्वेश्चन पढ़कर समझना चाहिए, दोनों प्रकार से हो सकता है। इसे अगर मैं मिक्सचर से करूंगा तो भी संभव है, अगर मैं Alligation से करूंगा तो भी संभव है। आप इस सवाल पे दोनों तरीके सीखेंगे ना तो आप चीजों को समझ पाएंगे। मैं नहीं चाह रहा कि आप लैंग्वेज को देख के कंफ्यूज हो जाएं। आप एक सवाल को पढ़कर इमीडिएटली ये डिसाइड कर पाओ कि मुझे इसमें तरीका कौन सा लगाना है। तो अगर मैं मिक्सचर से करूंगा तो भी सवाल होगा, 100% होगा साहब, लेकिन Alligation थोड़ा फास्ट करेंगे। देखो 300 ग्राम चीनी के घोल में 40% चीनी है बच्चों, इसमें चीनी है 40%। तुम इसके अंदर प्योर चीनी डाल रहे हो तो जो चीनी डाल रहे हो वो चीनी 100% होगी। मिश्रण में आपको रिजल्ट चाहिए 50%, आपने कहा जी कोई दिक्कत नहीं है। इनका अंतर 50, इनका अंतर 10, अनुपात आएगा 5:1। दोस्तों इसकी मात्रा आपको दी गई है 300 ग्राम, तो इसकी मात्रा आपको दी जाएगी 60 ग्राम। खत्म बात। ये मैंने Alligation से करके बताया। क्या बच्चों आप साथ साथ में सेम क्वेश्चन को मिक्सचर से भी करने की ट्राई करोगे क्या एक बार? मैं चाहता हूं कि आपके दिमाग में हर एक बात कंफर्ट रहे। आपको Alligation भी आना चाहिए, आपको मिक्सचर भी आना चाहिए, आपको दोनों प्रकार की चीजें आनी चाहिए। शुगर और वाटर है, इसमें चीनी है 40%, चीनी 40 है तो पानी होगा 60, यानी 2:3। कितनी और चीनी डाल दें, कितनी और चीनी डाल दें कि 1:1 हो जाए, मतलब कि पानी को अगर सेम करना है। क्या दोस्तों मैं इसको ऐसा मान लूं क्या? आपने कहा जी हाँ मान लीजिए। ये 300 ग्राम किसकी वैल्यू है? ये 5 की वैल्यू है दोस्तों। आपने एक चीनी डाली तो 60 ग्राम आएगा। ये मैंने आपको मिक्सचर में रेशो को इक्वल करना सिखाया था ना, कि जिस चीज की मात्रा को अपन नहीं छेड़ते उसको इक्वल कर सकते हैं। और सेकेंडरी Alligation बता दिया। आप हर सवाल को ना मल्टीपल टाइप से किया करो ताकि उनमें आपका दिमाग, उनमें आपका माइंड कंफर्ट फील करे। आप ये कंफ्यूजन ना कर पाए कि मुझे क्या करना है। एग्जाम में आपने जो तरीका लगा दिया, आपको ये बात सही है, आप उसे कर सकते हैं बिना कोई डाउट के, बिना कोई समस्या के आपका ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा दीक्षा। सुनो बेटा, इस सवाल को एक बार देखिएगा। क्या इस प्रकार का सवाल आपने पहले क्लास में किया कभी?
इस सवाल को देखकर क्या समझ में आया, इसे बताओ कैसे करना चाहिए? इक्वेशन बनाकर, बहुत बढ़िया। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रहे, ये जो 102.3 है ना, ये कॉस्ट प्राइस नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ये 102.3 है बच्चों, ये कॉस्ट प्राइस नहीं है, ये एक्चुअली एसपी है, 110 की वैल्यू है। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, मजा आ गया बेटा। बट 11 गुणा 10 करेंगे 93 बनेगा क्या? 93। तो अब आप समझ गए कि ये वाली बात धातु है 67 रुपए, ये वाली 86 रुपए, ये वाली धातु 106 रुपए और मिश्रण बनेगा अपना 93। तो अब एक लाइन में इक्वेशन बनाना सीखो बेटा, एक लाइन में इक्वेशन कैसे बनती है मैंने आपको बताया था। आपको ज्यादा काम मत करना, आप केवल इस बात को समझना कि अगर मैं 93 में से घटाऊंगा 67 तो क्या 26x बनेगा? क्या 26x? बोलो बोलो बोलो। 93 में से 86 घटाऊंगा तो बच्चों क्या 7y मिलेगा क्या? 93 में से 106 घटाऊंगा तो माइनस का आएगा, माइनस का आएगा, इसका मतलब ये सामने जाएगा 13z। ये इक्वेशन मैंने आपको कल बनानी सिखाई थी एक लाइन में, पूरा सवाल नहीं करना, आपको ये इक्वेशन बनानी है। अब इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हम बनाएंगे ऑप्शंस। आपने कहा सर ऑप्शन की क्या रिक्वायरमेंट है, क्योंकि भैया इस सवाल को करने के तरीके एक से ज्यादा पॉसिबल है, एक से ज्यादा भी संभव है। इस सवाल को उत्तर इसके कई आ सकते हैं, कई मतलब 50 उत्तर भी आ सकते हैं, इस सवाल के 100 उत्तर भी आ सकते हैं। मैं तो अपने ऑप्शंस देखूंगा, जो इस चीज को कंफर्ट बताएगा वही मेरे सवाल का उत्तर बन जाएगा। सुनो, 26 दूना 52 प्लस 14 गुणा 7 98 बराबर 13 गुणा 7 91। क्या ये बात संभव है जी? आप कहोगे नहीं सर बिल्कुल संभव नहीं है। अब ये ना इतना लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ती आपको ना, common sense, common sense is very common बच्चों। ये चीज आप देखते ही बताओ अपने माइंड में भी कर सकते हो क्या? मैं नहीं चाह रहा कि आपको पूरा सवाल करना पड़े, आप मेरी बात समझो। मैं आपको जो डेटा कह रहा हूं ना, आप डेटा पे दिमाग लगाओ। 26 का गुणा होगा 2 से 52, ये 98, लेकिन इधर केवल 91 बन पाएगा, तो बात बन नहीं सकती है ना। अब मैं देखो यहां कह रहा हूं बेटा ये बनेगा 77, अगर मैं ऑप्शन बी लेता हूं, यहां बनेगा 26, यहां बनेगा 78, मतलब नहीं है, ये बनेगा 78 और ये यहां बनेगा 65, तब भी मतलब नहीं है। हमारा उत्तर केवल डी ही बन पाएगा, बाकी के ऑप्शन चाहे चेक कर लिए, नहीं बन पा रहा। आप सॉल्व करो, 26 बराबर 13 7 91, 13 निमा 117, ये बात होगी सेटिस्फाइड, उत्तर ये आ गया।
आगे बात समझ में? इस प्रकार के मैंने आपको दो सवाल कल भी करवाए थे, एक क्वेश्चन आज भी करवा दिया बच्चा। ये Alligation का एक वो कंसेप्ट है जिसमें आपको इक्वेशन बनानी पड़ेगी। अगर मान लो ये ऑप्शन ना होता, कुछ और भी आता ना बच्चों, तो भी सेटिस्फाइड कर सकता है। इस बात को मैं याद नहीं करूंगा कि 1 13 9 आंसर आएगा। ये एक ऑप्शंस को देखकर चूज किया। वैरायटी में मैंने कल आपको साबित करके बताया था ना बच्चों कि इसके उत्तर हम जो मर्जी चाहे उतने कर सकते हैं। हाँ, रेशो कितना मर्जी बना लो, फर्क नहीं पड़ता। 19 नंबर सवाल को पढ़िए एक बार। ये SSC मेंस का आया हुआ क्वेश्चन है जी, मेंस का पेपर है साहब, सरकारी नौकरी पाने का फाइनल मुकाम होता है ये। तो एक बार आप देख लो बेटा। फिलिप एलईडी वो बेटा नंबर सिस्टम का पार्ट है, वो भी आप सिखा देंगे आपको, चिंता मत करो। एक बार आप इस सवाल को पढ़ो, पहले मैं आपको बताऊंगा इस पूरे सवाल का एक्चुअल में कंसेप्ट क्या है, फिर इसको आप जल्दी कैसे कर पाएंगे, हम बात करेंगे दोनों तरीकों पे। लेकिन पहले आपको समझना होगा एक्चुअल कंसेप्ट क्या है, एक्चुअल बातचीत क्या है। एक गहना, एक कोई ज्वेलरी का आर्टिकल है, उसमें सोना भी है और चांदी भी है, ठीक है। टोटल उसमें भार है जी 28 ग्राम, टोटल उसका वेट है 28 ग्राम। आपने कहा जी हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। गहने की कीमत है 8,760 रुपए, ठीक। उन दोनों धातुओं का भार आपस में बदला जाए तो, थोड़ा हिंदी में बेटा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई यार, ये ना हिंदी में थोड़ी गलती हो गई। एक बार आप सवाल को हिंदी में देखो एक बार ध्यान से, ये थोड़ा सा एक लाइन ना मिस हो गया, यहां से देखो। If the weight of two metal are changed with each other, the cost of article become 1560 less. अगर दोनों का भार आपस में बदल दिया जाए तो नए गहने का मूल्य 1560 रुपए घट जाता है। अगर चांदी का मूल्य 90 रुपए प्रति ग्राम हो तो सोने का मूल्य प्रति ग्राम क्या होगा, और यह भी ज्ञात करें कि उस गहने में सोने और चांदी का वजन कितना है। आपको बेटा एक बार बता दो, क्वेश्चन की वर्डिंग समझ में आ रही है, फिर मैं सॉल्व कैसे करना है वो बताऊंगा, बाद की बात है, उसे छोड़ देना आगे। देखो बेटा, मैंने मान लिया कि अपन ने जो धातु ली है ना, उसमें सोना यूज किया है x ग्राम, ठीक है। और चांदी अपन ने यूज की है, वो की है वाई ग्राम। सोना मैंने यूज किया है एक्स ग्राम, चांदी मैंने यूज की है वाई ग्राम। क्या दोस्तों टोटल आपने जो सोना और चांदी का भार है वो 28 ग्राम है, ये सवाल में गिवन है, कोई दिक्कत नहीं है सबकी। अच्छा अब ये कह रहा मुझे, देखो सोने का रेट क्या है मुझे नहीं पता, मैं सोने का रेट क्या जी मान लूं क्या, जी गोल्ड, अरे बताओ एक बार जी मान लूं ना, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, 1 ग्राम सोना मान लो जी रुपए का आता है, तो 2 ग्राम सोना 2G का आएगा, 3 ग्राम सोना 3G का आएगा, और x ग्राम सोना जी एक्स रुपए का आएगा क्या जी एक्स का। चांदी बच्चों चांदी 90 रुपए प्रति ग्राम है, तो वाई ग्राम चांदी 90 रुपए की, 90 वाई की आएगी क्या? 1 ग्राम चांदी 90 रुपए की है, तो वाई ग्राम चांदी 90 वाई की आएगी। क्या ये टोटल रेट बनाकर 8760 बन रहा है क्या? क्या टोटल रेट बनकर 8760 बन रहा है क्या? भाई टोटल मुझे भार पता है, मैं अगर गोल्ड का और सिल्वर का अलग अलग ये भार निकाल लूंगा तो मेरे को बात समझ में आ गई। अब ये तो बन गई अपनी इक्वेशन नंबर 1, ठीक। अब ये कहता है जी धातु का भार आपस में बदल दे, मतलब जितना तुमने सोना लिया था उतनी तुमने चांदी ले ली, और जितनी तुमने चांदी ली थी उतना तुमने सोना ले लिया। मतलब बेटा चांदी मैंने ले ली एक्स ग्राम, सोना ले लिया वाई ग्राम, तब क्या होगा? तो देखो सोना तो जी के रेट से वाई ग्राम और चांदी 90 एक्स है, क्या मुझे बता दो इसका रेट 1560 कम हो गया, 7200 रुपये हो गया। ये देखो दूसरी इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन मुझे क्या दी गई थी, सेकंड इक्वेशन मुझे क्या बताई गई थी कि अगर सोने और चांदी का भार आपस में एक्सचेंज हो गया, जितना मैंने सोना लिया था उतनी मैंने चांदी ले ली, जितना मैंने चांदी लिया था उतना मैंने सोना ले लिया, तो GY plus 90 x बराबर कितना हो गया 7200। यहां तक की बात में कोई डाउट तो नहीं है किसी का भाई? थोड़ा लंबा सवाल है, बच्चे बाद में बोलेंगे डाउट हो गया डाउट हो गया, तो एक बार मुझे इतना समझा दो, इतना क्लियर है? मैं ये चाहता हूं जी इक्वेशन नंबर 1 और 2 को जोड़ दो। बेटा भावना बात समझो, तुम x और y ग्राम का सोना और चांदी ले रहे हो, सोने का रेट मैं मान रहा हूं G, चांदी का रेट सवाल में गिवन है 90, तो GX plus 90Y 8760 हो गया। बेटा ये सवाल में गिवन है, रश्मि भारती सवाल को पढ़ो बेटा, सवाल में गिवन है, सवाल में लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, लिखित में दिया हुआ है। अगर सोने और चांदी का भार आपस में बदला जाए, जितनी चांदी थी उतना सोना, जितनी सोना था उतना चांदी, तो रेट 1560 कम हो गया, सवाल हो गया, रेट हो गया 7200 रुपए। दोस्तों एक बार मैं इन दोनों इक्वेशन को जोड़ रहा हूं, एक बार मैं देखो इन दोनों इक्वेशन को जोड़ रहा हूं ऐसा, तो ये बन गया 8760 प्लस 7200, कोई दिक्कत नहीं। इसमें से और इसमें से g को कॉमन ले लिया जाए, अंदर बनेगा x plus Y plus, इसमें से इसमें से 90 को कॉमन ले लिया जाए तो बनेगा x plus Y बराबर 7 और 2 9, 15,960 आ गया। ठीक, आपको x plus Y की वैल्यू सवाल में गिवन है, x plus Y जो है वो 28 आपको सवाल में गिवन है, तो ये बन गया जी 28g बराबर ले जाऊं क्या 15,960 माइनस 90 गुणा 28, क्या ऐसा ही बनेगा? बिल्कुल बनेगा सर, कोई दिक्कत नहीं है, 90 बटा 28 बनेगा। दोस्तों g अगर मुझे ज्ञात करना है, g अगर मुझे ज्ञात करना है, गोल्ड का रेट में g बोल रहा हूं मैं, तो कितना आएगा? ये आएगा 15,960 माइनस 90 माइनस 90 गुणा 28 बटा 28। आप ये समझो, इसको जब 28 से काटोगे, इसको 28 से काटोगे तो कैसे कटेगा? पहले 7 से काट लें, 7 दूनी 14, 1 9, 7 दूनी 14, 5 6 2280। और इसको जब 4 से काटोगे, 4 5 20, 2 4 570, 570 माइनस 90, क्या 480 आपका बताओ गोल्ड का रेट आ गया क्या? 480 रुपीज आपका गोल्ड का रेट आ गया क्या? अब हम बात करते हैं जी गोल्ड और ये दोनों कितने कितने क्वांटिटी में थे। अब मैं देखो इनके रेट की बात करता हूं, गोल्ड है और ये सिल्वर है। मेरे को गोल्ड का रेट पता है 480, सिल्वर का रेट पता है 90, ठीक है। और पूरे पूरे भार का वेट है, कीमत है 8760। ये 8760 रुपए को 28 से भाग दूंगा तो आपको एवरेज रेट मिल जाएगा।
बच्चों 8,760 रुपए का तुम्हें 28 ग्राम भार मिला है। मेरे एवरेज रेट ज्ञात करना है, 4 से ज्ञात कर लें, 4 से 7, 4 दूनी 8, 4 एकम 4, 2190, कुछ और नहीं कट पाएगा तो इसको मैं बोल पाऊंगा 2190/7। एवरेज रेट आ गया 2190/7। पूरे सवाल को आसान करने के लिए क्या हम बेटा 7 से गुणा कर लें सवाल को? 7 से गुणा करने पर डेटा आसान बन जाएगा। 0 7 8 56 का 6 हासिल 5, 28 और 5 3360, इधर आ गया जी 630, इधर आ गया जी 2190। चलो घटाओगे ये बनेगा 1560, घटाओगे 16 में से 9 गए 7, यहां 32 में से 1170। इसे काट लेंगे अपन 13 से, 12 और 9, इसे काट लोगे 3 से 4:3। टोटल जो भार है, टोटल भार है वो 4:3 में मिलाया होगा, 4:3 में मिलाया होगा। 28 ग्राम को अगर 4:3 में मिलाओगे तो ये आएगा 16 ग्राम और ये आएगा 12 ग्राम। आप कह सकते हैं सोना हमने 16 ग्राम मिलाया होगा और चांदी हमने 12 ग्राम मिलाई होगी। दोस्तों ये आपके सवाल का उत्तर आ गया। क्या ये एक पूरी बात को आपने समझा? क्या आपको लगा होगा बहुत लेंदी क्वेश्चन है? हाँ बेटा लेंदी क्वेश्चन है, लेकिन आसान करके बताएंगे। पहला आप मुझे बता दो, बेसिक वाली बात आपको पल्ले पड़ गई। एक बार आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, एक बार इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, या रहने दो, मैं कोई बात नहीं, मैं अगले पेज पे सवाल कर लेता हूं। सुनो, एक बड़ी छोटी सी बात है, एक बड़ा आसान सा फैक्टर है। देखो आपने ना मेरी बात समझना, अब मैं इस सवाल को बता रहा हूं आसान करके। सोना लिया और चांदी ली, ठीक। पूरी इक्वेशन जब जब भी बनाऊंगा, जब भी पूरी इक्वेशन बनाऊंगा, आपको ये बात दिख रही है क्या कि सोने का रेट मान लो जितना भी है, देखो सोने का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टोटल भार से, प्लस चांदी का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टोटल भार से, और ये वो दोनों रेट का टोटल के इक्वल आएगा। ये वाली बात अपने सवाल में आएगी।
देखो हमने लास्ट में कहां पहुंचे थे हम कि गोल्ड इंटू 28 सिल्वर इंटू 28 बराबर इनका जोड़। तो मैं ये चाहता हूं पेपर में जब सवाल करें ना तो हमें ये सब कार्यक्रम नहीं करना पड़े, हम डायरेक्टली कर पाए। तो अगर हमें चांदी या सोने में एक चीज का रेट लग जाए तो सेकंड वाली चीज को एक ही लाइन में सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मुझे ये सवाल मिलता ना अब एग्जाम में, तो मैं पता क्या करता कि पूरा भार कितना है 28 ग्राम, तो मैं लिखता 28 जी, चांदी का भार कितना है 90, रेट कितना है 90, 28 गुणा 90 बराबर 8760 प्लस 7200। मैं सीधा इसको लेके आता एक लाइन में, ठीक है। अब इस लाइन को सॉल्व करके मैं अपना जी का रेट ज्ञात कर लेता, मैं अपना जी का भार ज्ञात कर लेता, मेरा गोल्ड का रेट आ जाता एक ही लाइन में, मुझे पूरा सवाल करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। अब आपने कहा सर ये तो हम ज्ञात कर लेंगे, लेकिन जो अगला स्टेप था दोनों का जो भार ज्ञात करना है, भार, क्या भार ज्ञात करने के लिए Alligation लगाना पड़ेगा या उससे भी कोई आसान तरीका हो सकता है? तो Alligation से जो आसान तरीका है ना, उसका नाम है कॉमन सेंस, उसका नाम है कॉमन सेंस। देखो बेटा, आप मुझे एक बात बताओ, जस्ट मैं आपसे एक दैनिक जीवन की बात कर रहा हूं। तुमने सुनार से एक ज्वेलरी बनाई, ठीक, सोना आपको पता है मार्केट में महंगा है और चांदी आपको पता है मार्केट में सस्ती है, ठीक। दोनों की अलग अलग मात्रा मिलाई है बेटा, दोनों की अलग अलग मात्रा मिलाई है, दोनों का अलग अलग भार आपने मिलाया है, ठीक। इसका कुछ रेट हो गया, कुछ भी मतलब वैल्यू हो गई, इतने रुपए आपका बिल बन गया, इतने रुपया आपका बिल बन गया, ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक। अब सुनो, अगर मैं इन दोनों का भार, इन दोनों का वेट है वो एक्सचेंज कर रहा हूं, जितनी तुमने चांदी ली थी उतना तुमने सोना ले लिया, भार अगर एक्सचेंज कर रहा हूं तो आपका रेट जो है ना वो डिक्रीज हो रहा है, आपका मूल्य जो है ना वो घट रहा है। अगर आपका मूल्य घट रहा है, अगर आपका मूल्य कम हो रहा है, तो आप जरा मुझे इतना बता दीजिए, सोने की मात्रा घटी होगी या बढ़ी होगी? सोना आपने कम रखा होगा, सोने की मात्रा कम हुई होगी ना भाई। कोई चीज का रेट कब कम होता है, कब कम होता है? जब महंगे वाली चीज की मात्रा घट जाए। अरे भैया, जब महंगे वाली चीज का रेट घटेगा तो ही तो वस्तु का रेट घटेगा। अगर महंगे वाली वस्तु का रेट घटेगा तो ही तो उसका रेट घटेगा, सीधी सी बात है। तो इसका मतलब पहले तुमने स्टार्टिंग में सोना ज्यादा लिया होगा और चांदी कम ली होगी।
हमें यह पता है कि सोना हमने ज्यादा लिया होगा और चांदी हमने दोस्तों कम ली होगी। सोना ज्यादा लिया होगा और चांदी कम ली होगी, तो सोना ज्यादा लिया होगा और चांदी कम ली होगी। हम जाएंगे देखो ऑप्शंस पे, जब 480 रेट गोल्ड का आ गया तो ये दोनों उत्तर तो हो नहीं सकते। अब बची बात वेट की, तो आप मुझे बताओ जिसमें सोना ज्यादा है उत्तर वही आएगा ना बेटा। स्टार्टिंग में पूछा गया था कि बताओ स्टार्टिंग में सोने और चांदी की बात क्या होगी, तो जिसमें सोना ज्यादा था वही तो अपना आंसर बनेगा, वही तो आपका रेट बनेगा बेटा। अरे बोलो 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 बोलो, आ रही है बात समझ में? अब देखो इस सवाल का जैसे हमने सवाल किया, ये मामले होते हैं बेटा अंडरस्टैंडिंग के। ये हर सवाल पेपर में करने का नहीं होता, हर सवाल एग्जाम में करने का नहीं होता। अगर मैं आपकी जगह पेपर में होता ना तो मैं ये दो ऑप्शन तो देखते काट देता। 12 16 12 16 तो मुमकिन नहीं है, सोना तो पक्का ज्यादा रहा होगा, मैं उत्तर ये मानता। अब मैं अगर इनमें से अगर ऑप्शन देख लूंगा तब भी मेरा सवाल बन जाएगा, अगर मैं ऑप्शंस को टैली कर लूंगा तब भी मेरे सवाल का उत्तर बन जाएगा, तब भी बात को समझ पाएंगे। किसी बात में कंफ्यूजन आया कोई बात नहीं, एक बार ये सवाल देखो, आप मुझे पढ़कर बताओ, आप मुझे पढ़कर बताओ कि ये सवाल भी उस क्वेश्चन के जैसा ही है क्या? क्या बेटा ये सवाल भी उस सवाल के जैसा ही है क्या? सेम है ना। अब देखो अपन तिकड़म से इसका कैसे उत्तर निकालते हैं बिना कुछ किए हुए, इतने बड़े सवाल को शॉर्ट कैसे करते हैं वो समझना। एक गहना जिसका भार 35 ग्राम है, सोने और चांदी से मिलकर बना है, उसका मूल्य 13,440 रुपए है, ठीक है। सोने और चांदी का भार अगर आपस में बदल दिया जाए तो गहने का मूल्य 9,660 रुपए हो जाता है। दोस्तों पहले आपकी ज्वेलरी आ रही थी 13,000 रुपए की, आज वो 9,500 रुपए की आ रही है, आज वो 9,500 रुपए की आ रही है। इसका मतलब स्टार्टिंग में गोल्ड ज्यादा लिया होगा, अब तुम गोल्ड कम ले रहे हो। बोलो बोलो, स्टार्टिंग में तुमने गोल्ड ज्यादा लिया होगा क्या? अरे बच्चों सोच के बता दो, स्टार्टिंग में तुमने गोल्ड ज्यादा लिया होगा क्या? आपने कहा हाँ सर, हमने स्टार्टिंग में गोल्ड ज्यादा लिया होगा, बाद में गोल्ड कम लिया होगा, तभी तो रेट कम होगा। तो जिसमें स्टार्टिंग में गोल्ड ज्यादा है ना, मैं वो ऑप्शन तो उत्तर मान सकता हूं। क्या तुम्हें यह समझ में आ रहा है क्या कि बी हमारे सवाल का उत्तर कभी नहीं हो सकता, बी को तो कभी देखने की भी नीड नहीं है। उसी प्रकार मैं कह सकता हूं सी भी मेरे सवाल का उत्तर कभी नहीं होगा। दोस्तों बी और सी ऑप्शन में तो उत्तर बन जाए ऐसा कभी मुमकिन ही नहीं है। क्या आपको दोस्तों आई बात समझ में? क्या आपको पल्ले पड़ी बात?
अच्छा, अब देखो मेरे पास दो ही ऑप्शन बचे, ए और डी। इसे बोलते हैं ऑप्शन हिट। ये दोनों ऑप्शन में से एक उत्तर है, तो क्यों ना मैं कोई एक ऑप्शन देख लेता हूं, वो उत्तर बन जाए तो सबसे बढ़िया बात है, वो नहीं बन पाए तो फिर देखी जाएगी, भगवान की मर्जी। देखते हैं बच्चों, सोने का रेट है 540 ग्राम, 540 रुपए प्रति ग्राम। मैं अगर 22 ग्राम सोना लेता, 22 ग्राम सोना लेता, मैं ऑप्शन ले रहा हूं पहला, 4 दूनी 8, 10 और 8 18 का 1, 11,880 रुपए का बिल आता। चांदी का रेट मुझे मैंने 120 मान लिया, 120 के रेट से अगर मैं 13 ग्राम चांदी लेता तो 1560 रुपए का बिल बनता। क्या इन दोनों का जोड़ 8 6 14, 1 हासिल 9 और 5 14 का 1 हासिल 2 और 1 3 बन रहा है क्या? तो यही तुम्हारे सवाल का उत्तर है, यही तुम्हारी बात का उत्तर है, तुम्हें कुछ और करने की नीड नहीं है। इतने से देर में आपके सवाल का उत्तर आ जाएगा। लेकिन ये कब कर पाएंगे? जब तुम्हें अंडरस्टैंडिंग होगी, जब तुम्हें सवाल की लैंग्वेज समझ में आएगी कि आखिर हम इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या कंसेप्ट देख रहे हैं। ये मैंने दो सवाल करके ना, देखो इस सवाल को मैंने बताया था आपको बुक वाले तरीके से, ये जो बुक का तरीका बताया ये भी आपको समझ में तो आई होगा, लेकिन साहब हम इसको पेपर में अप्लाई नहीं कर सकते ना। हम अगर किसी को कॉपी पर लिखकर साबित करना हो तो हम इतना बड़ा कर लेंगे। डिस्क्रिप्टिव पेपर होता तो मैं ऐसे ही करके आता एग्जामिनर को समझाने के लिए, लेकिन भाई मुझे तो इधर ABCD से मतलब है ना, तो मुझे तो केवल ऑप्शन से बात लिखनी है। तो इस प्रकार को करने में आपका समय 30 सेकंड से ऊपर नहीं लगेगा दोस्तों। क्या आपको आई बात समझ में? क्या आपको आया पॉइंट समझ में? हाँ, और अगर तुम मान लो कोई बच्चा बोले गुरुजी हमें दो ऑप्शन निकालने के बाद में ऑप्शन नहीं ट्राई करना, हमें 120 रेट साबित करना है। देखो मैंने आपको बताया था ये बात कि 540 आपका रेट है सोने का, इसका गुणा कर लेना 35 से। चांदी का जो भी रेट होगा, चांदी का जो भी रेट होगा, इसका गुणा भी 35 से करना पड़ेगा। ये बराबर बनेगा 13,440 प्लस 9660। ये इक्वेशन अगर तुम सेटिस्फाइड करवा दोगे तो इसमें भी आपका चांदी का रेट आ जाएगा दोस्तों। ये भी मैंने आपको बताया था, सेम सवाल है, आप ऐसा भी कर सकते हो, कोई बुराई नहीं है। बोलो जी, सवाल नंबर 19 और 20 दोनों एक जैसे हैं, क्या इन दोनों सवालों को आप सब बच्चे कर पाएंगे? ये मेंस के लेवल का सवाल है भाई साहब, थोड़ा बहुत दिमाग आपका कष्ट पाएगा, थोड़ा बहुत दिमाग आपको कहेगा कि यार छोड़, कहां पंगे ले लिए अपन ने, हैं कहां मेंस में चक्कर में पड़ गए। आसान आसान सवाल करते हैं, खुश रहते हैं जीवन में।
तो आप ऐसा काम भी कर सकते हैं, किसी बालक के मन में वहम आ जाए ना, ये इजी इजी क्वेश्चन करके अपने मन में खुश होना भी, हाँ ठीक है मैं तो सब सीख गया, है ना। फिर टफ सवाल आएंगे तो बोलेंगे ये तो अपने को भाई साहब पता ही नहीं। आप तो भाई साहब बेसिक से करना साहब, बिल्कुल करना। सवाल देखो भैया कितना बढ़िया है। एक पार्टी में सिर्फ जोड़ी को आमंत्रित किया, कपल बुलाया, only couple, stag entry not allowed, ठीक है। इनमें से 4/9 पुरुष अल्कोहलिक है। 4/9 का मतलब क्या होता है भाई कि 9 लोगों में से 4 लोग है ना वो कोई ड्रिंक श्रिंक कर लेते हैं अपने हिसाब से, अपना माहौल सेट कर लेते हैं। मतलब कुल पार्टी के 46.66% लोग अल्कोहलिक हैं, तो नॉन अल्कोहलिक और अल्कोहलिक महिलाओं का अनुपात क्या होगा? जरा मुझे एक बात बताओ, 4/9 का मतलब क्या है? 4/9 का मीनिंग क्या है? 4/9 का मतलब होता है कि 9 पुरुषों में से 4 पुरुष है अल्कोहलिक, है ना, 9 में से 4 है अल्कोहलिक। हम इसको भी एक बार देखो फ्रैक्शन में लेके आते हैं, तो क्या मैं इसको 30% प्लस 16.66 कह सकता हूं क्या? ये बन जाता है जी 3/10 और ये बन जाता है 1/6। एलसीएम आ गया 30, 3 गुणा 9 14/30 है, 7/15 आएगा क्या बेटा? देख के बताओ बेटा मुझे एक बार, मैंने आपको जो कार्यक्रम करके बताया है ये बात तुम्हें पल्ले पड़ रही है ना? अरे 30% का मतलब होता है 3/10, इसका मतलब होता है 1/6, इनका लघुत्तम बेटा आएगा 30, ये 5 बार कटेगा, सॉरी 3 बार कटेगा 9, ये 5 14/30 बनता है, यानी 7/15 बनता है। ये बात सबको समझ में आ गई ना? अब ये पॉइंट कहते हैं आपको, ये पॉइंट कहा जाता है कि टोटल पार्टी के लोगों में से 7/15 लोग अल्कोहलिक हैं, यानी 15 लोग अगर पार्टी में आए ना तो उनमें से 7 अल्कोहलिक हैं, उनमें से 7 लोग ड्रिंक श्रिंक कर लेते हैं। तो हमें ना इस सवाल को करने का सबसे आसान तरीका यह है कि टोटल कुछ लोग मानने चाहिए।
अब टोटल क्या मानो, मानना भी एक आर्ट होती है। कोई आदमी एक्स मानेगा, कोई आदमी क्या मानेगा, कोई आदमी क्या मानेगा। दोस्तों हम कोई ऐसा नंबर मानेंगे, हम कोई ऐसा नंबर मानेंगे जो 15 से भी इजीली कट जाए, 9 से भी इजीली कट जाए। 15 और 9 का एलसीएम 45 आता है क्या? 45। लेकिन आप 45 मत मानना, आप टोटल 90 मानना। आपने कहा जी 90 क्यों सर? देखो ऐसा है, पार्टी में लोग आए थे, उनमें मेल भी आए थे, फीमेल भी आए थे, ठीक है। अगर देखो जोड़ी को आमंत्रित किया है तो मतलब जितने मेल हैं उतने फीमेल हैं। मैंने क्या कर दिया, 90 लोग मान लिए। 90 क्यों सर? आप देखते रहना, 90 में से अगर मैं मेल की बात करूंगा, फीमेल की बात करूंगा, तो क्या 45 45 बोल सकते हो क्या? अरे बोलो बोलो। लेकिन टोटल अगर तुमने 45 मान लिया होता तो तुम 22.5 मेल मानते, 22.5 फीमेल मानते, सवाल में करने में मजा नहीं आता। लेकिन अगर 90 मान लिया तो बड़ा आसान हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप 180 भी मान सकते हैं, आप वो इच्छा है आपकी, आप जहां तक बड़ी संख्या मान लो, लेकिन संख्या छोटी मानने पर कैलकुलेशन आपके लिए इजी पड़ती है। अच्छा जी, अब आप मुझे मेल में बताओ, मेल में कितने अल्कोहलिक हैं और कितने नॉन अल्कोहलिक हैं? ए का मतलब अल्कोहलिक, एन का मतलब नॉन अल्कोहलिक। 4/9 पुरुष अल्कोहलिक हैं दोस्तों, इसका मतलब 20 पुरुष तो पैकशक ले लेते हैं और 25 लोग हैं बड़े सात्विक, ये लोग नहीं पीते। इतनी बात में किसी को कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, फीमेल की बात करता हूं जी, फीमेल में मेरे को डेटा नहीं दिया हुआ, कोई बात नहीं। आप मुझे बताओ, पूरी पार्टी का 7/15 लोग ऐसे हैं जो पैकशक ले लेते हैं, तो इसका मतलब 15, अगर मैं 90 का 7/15 करूंगा 42 आएगा क्या? अगर 90 का 7/15 करूंगा 42 आएगा क्या? 42 लोग पूरी पार्टी में ऐसे हैं जो ड्रिंक कर लेते हैं। दोस्तों इनमें से 20 तो पुरुष हैं, तो 22 महिलाएं पीते होंगी क्या? 22 फीमेल होंगी और नॉन अल्कोहलिक में 23 होंगी। 45 महिलाओं में से 22 तो साहब ड्रिंक श्रिंक कर लेती हैं, लेकिन 23 महिलाएं ड्रिंक नहीं करती। तो देखिए आप लैंग्वेज को पढ़िएगा, आपसे पूछा गया था नॉन अल्कोहलिक महिलाएं और अल्कोहलिक महिलाएं। दोस्तों उत्तर 23:22 आएगा क्या?
नॉन अल्कोहलिक और अल्कोहलिक पूछा गया था। देखिए अगर आप इस सवाल को 100 मान करेंगे तब भी हो जाएगा, एक्स मानेंगे तब भी हो जाएगा, लेकिन सब जब मानने की बात है, जब मानने की मर्जी है तो अपने मन से मानिए ना। कुछ ऐसा मान लीजिए कि डेटा आपकी मर्जी से बन जाए। ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया इसलिए मुझे बताने में 2 मिनट लग गए, आप तो 30 सेकंड से कम में कर सकते हो। रूपक दास मेरे भाई, पूरी पार्टी के 42 लोग ड्रिंक करने वाले हैं, 42 में से 20 तो मेल है, 20 तो मेल है। पूरी पार्टी के 42 लोग ऐसे हैं जो ड्रिंक करते हैं, उनमें से 20 अगर मेल है तो 22 महिलाएं आएंगी जो अल्कोहलिक हैं। 22 महिलाएं ऐसी हैं जो ड्रिंक करती हैं। टोटल महिलाएं थी 45, उनमें से 22 ड्रिंक करती हैं तो 23 महिलाएं ड्रिंक नहीं करती, 23 महिलाएं ड्रिंक नहीं करती। सवाल कह रहा है नॉन अल्कोहलिक और अल्कोहलिक। पहले सवाल में वर्ड यूज किया नॉन अल्कोहलिक, बाद में यूज किया अल्कोहलिक, तो 23:22 उत्तर बनेगा, 23:22 बनेगा। देख के बताओ जी, समझ के बताओ, कोई बात पल्ले पड़ रही हो तो। गणित का मतलब है जी अंडरस्टैंडिंग। गणित आप पेपर में तभी कर पाएंगे, मैथ्स आप पेपर में तभी कर पाएंगे जब आप सवालों को इस लेवल में सीख जाओगे ना कि किसी को सिखाना होगा तो सिखा दोगे। ये क्वेश्चन सिर्फ आप करने की ट्राई मत करो, आप इनमें ऐसा कॉन्फिडेंस बिल्डअप करो कि कल को कोई आपका फ्रेंड आपको पूछे ना कि भाई ये क्वेश्चन बता दे, तो आप उनको बता सकते हैं, आप इनको अपनी मर्जी से समझा सकते हैं। हाँ, अरे भाई आंकड़े चेंज आप कर सकते हो ना यार। आप टोटल एक बात बताओ, देखो अब लोगों ने कहा जी मानने की बात है, मैं अगर यहां 180 मान लेता मानो तो क्या होता, तो सब जगह वो डेटा होता डबल, इधर भी 90 होता, इधर भी 90 होता, है ना, फिर ये 40 होता, ये 50 होता, फिर ये 44 होता, ये 46 होता, तो काट पीट के तो बाद में यही आता लास्ट में। चलो अच्छा, ये ओनली मैन फीमेल वाले बेटा कैसे? सवाल में कहा गया था एक पार्टी में केवल जोड़ी को आमंत्रित किया गया, in a party only couples are invited. Couple का मतलब भैया एक मेल एक फीमेल जाएंगे पार्टी में, इकट्ठे जोड़ा जाएगा। जैसे आपने देखा होगा पब क्लब डिस्क में होता है ना, only couple entry, no stag entry. तो वैसे ये पार्टी है जहां अल्कोहल चलता है भैया, वहां पे केवल कपल एंट्री होती है, स्टैग एंट्री नहीं होती है। बताओ भाई कह रहा जी आपको बहुत ज्ञान है। तो भैया अगर जो व्यक्ति मतलब जिसकी शादी नहीं हुई ना, उसको ये पता होता है घोड़ी चढ़ते कैसे हैं। पता है भैया, हमें सब पता है, दुनिया देखी है मेरे भाई, दुनिया देखी है मेरे भाई। इस सवाल का मुझे कंसेप्ट बता दो, क्या पॉइंट है, क्या बात है, क्या चीज है। ना ना मेरे भाई, हडसन लेन जीटीबी नगर में ना भाई, कभी नहीं गए अपन तो भाई, ईश्वर की कृपा से वहां अपन कभी नहीं गए हैं। मुझे तो पता ही नहीं है हडसन लेन है कहाँ पे। जीटीबी नगर क्या, मुझे पैरामाउंट का इतना ध्यान था कि नेहरू विहार में मेरा रूम था और पैरामाउंट कोचिंग थी। इधर जाना है, पुल क्रॉस करना है और क्लास लेनी है। बाद में दिन भर अपने क्लास लो, शाम को वहां पे एक रेस्टोरेंट था गुप्ता जी की रसोई, वहां से खाना खा लो, शाम को अपने घर आ जाओ, आके सो जाओ। 25 गज का छोटा सा कमरा, ना उसमें रेंज आती है ना फोन चलता है। घर पहुंचते ही अपना हिसाब किताब से सो जाओ। इस सवाल को पढ़ के बताओ जी कैसा सवाल है ये। कई लोग तो सवाल देख के ना हाथ पांव छोड़ देंगे। और बच्चों ये क्वेश्चन तुम्हें हर क्लास में मिलेगा भी नहीं भाई साहब, ये बहुत बढ़िया सवाल है। क्लास 10th और 12th के बोर्ड परीक्षा में 80% लड़के दोनों परीक्षाओं को मिलाकर पास होते हैं। 40% लड़कियां दोनों परीक्षाओं को मिलाकर फेल होती हैं। कुल परीक्षार्थियों का पास परसेंट दोनों परीक्षाओं को मिलाकर 75% है। 50% लड़के 10th class में फेल होते हैं, 80% लड़के 12वीं क्लास में पास होते हैं। कुल मिलाकर 60% लड़के दोनों क्लासेज में पास होते हैं। 60% लड़कियां 10th class में पास होती हैं, 10% लड़कियां 12वीं क्लास में फेल होती हैं। कुल मिलाकर 80% लड़कियां दोनों क्लासेज में पास होती हैं। क्लास 12वीं में लड़कियों की संख्या और 10वीं में लड़कों की संख्या का अनुपात बताइएगा। सवाल पढ़ के बताइएगा सवाल का लेवल तुम्हें कैसा लग रहा है। इस प्रकार का लेवल पढ़ना चाहते हो? क्वेश्चन समझ में तुम्हें आएगा भाई साहब।
घातक लेवल नहीं है भाई साहब, आप मेरे सवाल को समझना, मैं सवाल कर रहा हूं, आप बीच बीच में ना अपना फोन मत छोड़ देना। 4 मिनट का सवाल है, बड़े ध्यान से देखिएगा। ये भाई साहब मतलब मेरे हिसाब से Alligation का ना सुपर क्लास लेवल है, हर जगह नहीं मिलेगा सवाल आपको ये। चलिए समझते हैं ध्यान से। देखो जी, पहली बात इन्होंने करी 10वीं और 12वीं क्लास मिलाकर मर्ज करके, 10th और 12th class की कंबाइंड बात कर रहा हूं जी। देखो 10वीं और 12वीं क्लास की मिलाकर, ठीक है। बॉयज कितने पास हुए? तो बॉयज पास हुए 80%। गर्ल्स, बेटा गर्ल्स में वो 40% फेल हुई हैं, तो पास तो 60% होगी क्या? अरे भाई मैं जब सवाल में बताया था डेटा लिख रहा हूं ना, तो पूरा डेटा बनना चाहिए एक जैसा, आपको समझ में आ रहा है ना? अगर मैंने बॉयज पर पास का परसेंट लिया है तो गर्ल्स पर भी पास का लूंगा। 40% लड़कियां फेल होती हैं तो 60% पास होती हैं। पूरी क्लास के मिलाकर 75% बच्चे पास होते हैं। दोस्तों क्या तुम ये समझ सकते हो क्या, इधर 15 इधर 5, 3:1 आएगा? इतना बता दो एक बार, इतनी बात में कोई दिक्कत तो नहीं कि अगर मैं 10वीं क्लास की और 12वीं क्लास की टोटल बात करता हूं, अगर मैं 10वीं क्लास की और 12वीं क्लास की टोटल बात करता हूं ना, टोटल मिलाकर, तो मेरे को यह समझ में आता है कि बॉयज और गर्ल्स का रेशो कितना है, 3:1। कि अगर एक लड़की है तो 3 लड़के हैं, 2 लड़कियां हैं तो 6 लड़के हैं, 10 लड़कियां हैं तो 30 लड़के हैं। ये बात समझ में आ गई। ये मैं 10वीं और 12वीं क्लास को मिला के बता रहा हूं टोटल जानकारी। चलिए दोस्तों, अब मैं खाली देखो बात कर रहा हूं, अब मैं खाली बात कर रहा हूं बॉयज को लेकर। ये सवाल क्या है देखो, 50% लड़के 10th class में फेल, 80% लड़के 12वीं क्लास में पास, कुल मिलाकर 60% लड़के उत्तीर्ण। देखो बेटा, बॉयज 10th class के और बॉयज 12th class के, ठीक है। आप मुझे बताओ 10th class में कितने परसेंट बॉयज पास हुए? 10th class में कितने परसेंट बॉयज पास हुए? सारे बच्चे बताओ। 50 फेल तो 50 पास हुए, 50। रितु यादव 50 हुए, ये रहा ना। 10th class में 50% बच्चे फेल हुए तो 50 पास हुए होंगे। और 12वीं क्लास में कितने बच्चे पास हुए? 12वीं क्लास में 80% बच्चे पास हुए हैं। और टोटल मिलाकर दोनों परीक्षाओं की अगर बात कर दी जाए तो 60% लड़के पास हुए हैं। तो इनका अनुपात तुम्हें पता है क्या, 2:1 बनेगा।
बोलो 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 बोलो। मतलब मैं ये समझ गया, मेरे को इतनी बात समझ में आ गई कि अगर पूरे स्कूल में 10वीं और 12वीं के मिला के 3 बॉयज है ना, 3 बॉयज हैं, तो 2 तो 10वीं क्लास में, 1 12वीं क्लास में है। देखो दिख रहा है ना तुम्हें कि अगर 3 बॉयज हैं, 3 बॉयज है, तो 10वीं क्लास में 2 हैं और 12वीं क्लास में 1 है। अब मैं एक काम करता हूं जी, गर्ल्स के बारे में फिर से जानकारी दी गई, वही बात 10वीं क्लास और 12वीं क्लास की बात है। 60% लड़कियां 10वीं क्लास में पास हैं, 60%। 10% लड़कियां 12वीं क्लास में फेल है। भैया 12वीं में फेल कहा हुआ है तो आप पास तो 90 लिखोगे क्या? दोनों परीक्षाओं में मिलाकर 80% लड़कियां पास हैं। जनाब इधर 1:2 बनना चाहिए क्या? इतना सवाल मुझे देख के बताओ, इतनी बात में तो कोई दिक्कत नहीं है तुम्हें। 3 बार Alligation लगाया। दोस्तों ये जो कंसेप्ट है ना, 10वीं क्लास की लड़कियां और 12वीं क्लास की लड़कियां, इनका अनुपात है 1:2। भाई देखो अब ये लड़कियां हैं तो मैं इनको आधी डेढ़ तो मानूंगा नहीं। मेरे हिसाब से स्कूल में टोटल लड़कियां बताओ कम से कम 3 तो आनी चाहिए। भाई टोटल लड़कियां कम से कम 3 तो होनी चाहिए ना। अगर लड़कियां 3 होनी चाहिए तो आप मुझे बता दो मेरे दोस्तों, बॉयज स्कूल में 9 होने चाहिए क्या? अगर इस स्कूल में लड़कियां 3 हैं और बॉयज 9 होने चाहिए क्या? बॉयज 9 होने चाहिए क्या? हाँ। और दोस्तों इन 9 बॉयज में से आप ये डिसाइड कर सकते हैं क्या कि 10वीं क्लास में कितने हैं, 12वीं क्लास में कितने हैं? आप कहोगे हाँ सर, 10वीं वाली क्लास में तो 6 होंगे और 12वीं वाली क्लास में 3 होंगे। बोलो बोलो, टोटल लड़कियां 3 हैं तो टोटल लड़के 9 हैं। 10वीं क्लास में बॉयज हैं 6 तो 12वीं क्लास में बॉयज कितने हैं? 3। लो दोस्तों आपके सवाल का उत्तर बन गया। हमसे पूछा था 12वीं क्लास की लड़कियां, सब 12वीं क्लास में लड़कियां हैं 2 और 10वीं क्लास के लड़के, 10वीं क्लास के लड़के हैं 6 का अनुपात बताइए। दोस्तों 2:6 को अगर मैं हल करूंगा 1:3 मेरे सवाल का उत्तर बन जाएगा। 1:3 is the correct answer. 1:3 मेरे सवाल का उत्तर बन जाएगा। सवाल टफ नहीं था, 3 बार Alligation लगाना पड़ा तो हम इस सवाल में अटक गए, हम इस सवाल में उलझ गए। लेकिन डेटा बड़ा कंसेप्चुअल है, बातों की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। मैंने कहा था आपसे कि सवाल टफ नहीं होते हैं भाई, आप उस सवाल को ठीक से पढ़ते नहीं है। अगर हम सॉल्व करके चलते तो क्या बात समझ में आ जाएगी। और आपसे विनती है कोई मत कहिएगा रिपीट करने के लिए बेटा, टाइम बहुत लग जाएगा। अगर तुम्हें कुछ बेसिक सा कंसेप्ट पता है, अगर तुम्हें Alligation क्या होता है, हाँ लीजेंड बेटा मून आप कर सकते हैं देखिए, लेकिन अगर आप बॉयज पर भी फेल लेके चलते हैं तो आप गर्ल्स पर भी फेल लेके चलेंगे ना बेटा। आप पूरा डेटा एक जैसा लेके चलना। अगर तुमने बॉयज का परसेंटेज फेल का लिखा, गर्ल्स का तुमने पास लिखा, तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, तो बात मामला गड़बड़ हो जाएगा। अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई, स्कूल में टोटल स्कूल की बात करता हूं तो बॉयज और गर्ल्स का रेशो आया था 3:1। आपने कहा जी ठीक है। 10th class की, सॉरी बॉयज की बात करता हूं, बॉयज की, अगर मैं बॉयज की बात करता हूं ना तो 10th class में और 12th class में बॉयज हैं 2:1 में। अगर मैं गर्ल्स की बात करता हूं तो 10th class में और 12th class में ये रेशो है 1:2। इतनी बात समझ में आ गई बच्चों? इस चीज का मतलब क्या होता है, इस चीज का मीनिंग क्या होता है कि इसका मतलब यह है 10वीं क्लास में अगर एक लड़की है ना तो 12वीं क्लास में 2 लड़कियां आएंगी। अरे यही तो बात करना चाहता हूं, 10वीं क्लास में एक लड़की है तो 12वीं क्लास में 2 आएंगी ना। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे बच्चों, प्यारे मित्रों, टोटल लड़कियां क्या 3 नहीं होगी क्या? एक लड़की 10वीं क्लास की, 2 लड़की 12वीं क्लास की, 3 नहीं होगी क्या? 3। टोटल लड़कियां अगर तुम 3 कह रहे हो तो टोटल लड़के 9 बनने चाहिए क्या? अनुपात तो सेम ही रहेगा। अरे बोलो हाँ। और इन 9 बॉयज को अगर 2 1 में बांटता और 6 और 3 करना दोस्तों, ये था सवाल का उत्तर, ये थी सवाल की कहानी, ये था सवाल का लॉजिक। इतना बड़ा सवाल था लेकिन तरीके से करते तो आसान बहुत था।
अल्टीमेट लेवल का अल्टीमेट क्वेश्चन है। पढ़ के बताओ एक बार, लैंग्वेज समझ में आ रही है क्या? हो सकता है जानकारी किसी किसी के ऊपर से जा रही हो, मैं इस बात की संभावना मानता हूं बच्चे, किसी किसी बालक के ऊपर से बात जा रही हो क्योंकि उनको बेसिक क्लियर नहीं है। आप मुझे वो बच्चे बताओ जो मेरे साथ रेशो एंड प्रोपोर्शन से जुड़ा हुआ है, रेशो एंड प्रोपोर्शन से जुड़े हुए हैं, क्या उनको ये बातें पल्ले पड़ रही है भाई? उनको ये बातें बढ़िया समझ में आ रही हैं? अगर इसी लय में, इसी प्रकार में, इसी तरीके में हम पूरी अर्थमेटिक पढ़ेंगे तो आपको लगता है ना बेटा कि अर्थमेटिक में आप क्वेश्चन कर पाएंगे, आपका कॉन्फिडेंस बिल्कुल बूस्टअप हो रहा होगा। बिल्कुल भाई। और ये मैं कोई प्री व्री के लेवल की बात नहीं कर रहा हूं भाई। सौरभ भैया स्पीड हमारी कम है कैसे बोल रहे हो क्या? सौरभ भाई कह रहे हैं सर स्पीड कम है, स्पीड हमारी कम है। तो मोहन भैया जहां आपको स्पीड भाई तेज मिले वहां पढ़ लो भाई। लीजेंड मोहन भाई तुमको जहां स्पीड तेज मिलती है अब वहां काम कर लो मेरे भाई। अब मैं क्या कर सकता हूं? एक व्यक्ति एक पेन को 21% के लाभ पर बेचता है, एक पेंसिल को 48% के लाभ पर बेचता है, ओहो हो, और 1890 रुपए पर कमाता है। बेटा आप मुझे एक बात बताओ, ये जो लाइन है फर्स्ट वाली कि पेन को तो तुमने 21% के लाभ पर बेचा, पेंसिल को तुमने 48% के लाभ पर बेचा, ये दोनों तो परसेंटेज दिए हुए हैं, देखो परसेंटेज दिए हुए हैं, और ये 1890 रुपए कमाता है, तो मैं इस पर Alligation तो अप्लाई नहीं कर सकता ना, मैं तो इस पर Alligation अप्लाई नहीं कर सकता। हाँ, अगर ये मुझे बोलता कि टोटल मिलाकर मुझे मान लो 30% का लाभ हुआ, 30% दिया होता, तो अपन सवाल में Alligation लगा देते, अपने को दूर दूर तक कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब, अपने को सवाल में कोई दिक्कत ही नहीं होती। लेकिन दो जगह परसेंटेज दिया है, बाद में 1890 रुपए दिए हैं ना, तो Alligation नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ो। लेकिन यदि वह पेन को 21/4% पर लाभ पर बेचता और पेंसिल को 15% की हानि पर बेचता, तो उसे ना तो लाभ होता और ना ही हानि होती। ठीक, तो आप जरा मुझे एक बात बताओ, ये जो बाद वाली कंडीशन है, क्या इस पर Alligation लग सकता है क्या? कि मैं आपको ये कहना चाहता हूं, मैं आपको ये कहना चाहता हूं, पेन को तुमने 21/4% लाभ पर बेचा, पेंसिल को तुमने 15% की हानि पर बेचा। क्या कोई बच्चा मुझे यह बता पाएगा कि मैंने ये प्लस और माइनस क्यों लगाए हैं? क्योंकि एक प्रॉफिट है एक लॉस है, एक प्रॉफिट है एक लॉस है ना, तो डेटा कहीं आप भूल नहीं जाएं, इसलिए मैंने प्लस और माइनस से इंडिकेट किया है। प्लस का मतलब प्रॉफिट है और माइनस तो लॉस है। कुल मिलाकर उसको ना तो लाभ हुआ ना हानि, कुल मिलाकर भैया गाड़ी वहीं की वहीं रुक गई, ना तो लाभ हुआ ना हानि। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं। इधर इनका अंतर 15 दोस्तों, इनका अंतर 21/4। अगर मैं इसे काट लूंगा, अगर मैं इसे काट लूंगा कितने से, 3 से, तो 5:7 बनेगा दोस्तों। क्या मैं कह सकता हूं क्या 20:7 बनेगा? प्यारे बच्चों ये जो 20/7 आया है किस चीज का अनुपात आया है, क्या आया है ये, क्या लगता है तुम्हें, क्या है ये, क्या होगा, बताओ बताओ बताओ। इनके कॉस्ट प्राइस का रेशो है, इनके कॉस्ट प्राइस का रेशो है, क्वांटिटी नहीं है भैया, प्रॉफिट काउंट होता है उनके कॉस्ट प्राइस पर है, तो रेशो आया है उनके कॉस्ट प्राइस का। दोस्तों मैं आपको ये कह सकता हूं पेन और पेंसिल का जो कॉस्ट प्राइस रहा होगा वो अपन को 20:7 में रहा होगा। क्या सही बात है? अब मेरा सवाल इजी बन चुका है, अब मुझे करने में कोई दिक्कत नहीं है। आगे मैं वैल्यू सिस्टम से बात कर सकता हूं। कैसे, सुनो मेरी बात बच्चों, इसको ना देखो, चाहे मैं 2700 मान लूं, क्या क्यों मान रहे हो सर आप ऐसा? देखो बेटा लास्ट में 00 होती है ना, तो परसेंटेज करने में नुकसान नहीं होता, परसेंटेज ज्ञात करने में आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, आपको परसेंटेज ज्ञात करने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आ सकती, ठीक है। अच्छा, पेन को अगर एक आदमी 21% के लाभ पर बेचता, 2000 वाली चीज को 21% के लाभ पर बेचता, तो 420 रुपए कमाए जाते क्या? बोलो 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 बोलो। और पेंसिल को 48% के लाभ पर बेचता, 700 वाली चीज को 48 बेचता, तो ये 350 में से 14 कम 336 रुपए मिलते क्या? क्या दोस्तों इतने रुपए का लाभ कमाया जाता, इतने रुपए का प्रॉफिट बनता? आपने कहा जी हाँ सर, इतने का ही बनता, एकदम वाजिब बात है sir. Total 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 6 3 2 5, 756 रुपए का लाभ बनता, 756 रुपए का पूरा पूरा प्रॉफिट बनता। अगर मैं इन चीजों को, अगर मैं इन वस्तुओं को, अगर मैं इन आर्टिकल को 21% और 48% के लाभ पर बेचता तो मेरे को 756 रुपए का फायदा होता, मेरे को 756 रुपए का प्रॉफिट होता। लेकिन सवाल कह रहा है 1890 रुपए कमाए जाते, लेकिन सवाल कह रहा है 1890 रुपए कमाए जाते। क्या दोस्तों आपको वैल्यू सिस्टम पता है ना, आपको ये पता है ना, ये जो 1890 है ये 756 की वैल्यू है। आप कॉमन सेंस से काट लो, ये 2.5 बार कटेगा, 2.5 बार कटेगा, ये 2.5 बार कटेगा, 2.5 टाइम्स कटेगा, 2.5 बार कटेगा। तो पेन का मूल्य क्या आएगा? 2000 गुना 2.5 5000 रुपए, और पेंसिल का मूल्य आएगा 1750 रुपए। सी हमारे सवाल का उत्तर बनेगा, सी हमारी बात का उत्तर बनेगा। दोस्तों ये मेंस लेवल के सवाल हैं, थोड़ा ध्यान से देखें इनको। और ये बेटा ब्रजेश प्रधान है, बेटा ईमानदारी से बताओ आपने हमारी क्लासेस को ज्वाइन कब से किया है, किस दिन से बेटा आप मेरे साथ मैथ पढ़ रहे हैं? ईमानदारी से बोलना, झूठ नहीं बोलना, मैं पूरा सवाल रिपीट करूंगा, लेकिन एक बार बताइएगा किस तरह से आप इन्हें पढ़ रहे हैं, पहले से कब से, कुछ आइडिया होगा। फर्स्ट टॉपिक आपने क्या पढ़ा था? फर्स्ट टॉपिक आपने क्या पढ़ा था? Ratio and proportion. बता पाएंगे रेशियो की आपको कितनी पीडीएफ दी गई थी? रेशियो प्रधान, रेशियो टॉपिक की कितनी पीडीएफ मिली आपको? 4। बात समझ गए ना बच्चों आप? पूरी क्लास को पता है, बच्चे बच्चे को पता है भैया 6 पीडीएफ थी। तो यहीं से बेटा मैं बात समझ लेता हूं ना यार, कौन सा बालक कब क्या चल रहा है। आप जरा मुझे इतना बता दो भैया, इस सवाल में दो प्रकार के पॉइंट है ना, इस सवाल में दो प्रकार की बातें हैं ना, दो चीजें अलग अलग पार्ट में है, ठीक है। तो मैं जब फर्स्ट वाले पार्ट पर Alligation नहीं लगा पाया तो मैंने सेकंड वाले पार्ट पर Alligation लगा लिया। सेकंड वाले पार्ट पर Alligation लगाया, सेकंड वाले पार्ट पर Alligation लगाया तो मेरे को रेशियो मिल गया कॉस्ट प्राइस का, और मैंने ये रेशियो मानकर अपने सवाल को वैल्यू सिस्टम से चेक कर लिया। आपको इस सवाल में 20% के डाउट रह गए होंगे, मैं ये बात समझ सकता हूं। तो आप एक सवाल और देखें, मुझे बताएं कि क्या ये सवाल लगभग लगभग वैसा ही है क्या जैसा मैंने आपको अभी बताया था? क्या ये सेम प्रकार का सवाल आपको नजर आ रहा है क्या?
बेटा मैंने कंसेप्ट क्लियर करवाने की बहुत कोशिश की है, आप नहीं जानते बच्चों ये कंटेंट रेडी करने के लिए कितने एफर्ट्स करने पड़ते हैं, कितनी मेहनत करनी पड़ती है, ये शब्दों में बयान करना आसान नहीं है। आप तो एक मिनट में कह देते हो हमें समझ में नहीं आ रहा, आपको नहीं पता उससे बंदे का कितना दिल टूटता है। अगर कोई बालक कहता ना कि सर हाँ मजा आ गया सवाल पढ़कर, तो हम समझ सकते हैं कि हमें कितना अच्छा लगता है कि जो बालक जो कल तक मैथ्स नहीं कर पाता था आज वो मैथ्स कर पा रहा है और उसमें 10% योगदान मेरा भी है। तो यही सोचकर हमें और मोटिवेशन मिलता है और काम करने का। आप मुझे केवल इतना बता दो, जैसे ये फर्स्ट में कह रहा है 25%, 10%, 10%, इसमें फर्स्ट वाले केस पर Alligation लगेगा या सेकंड वाले केस पे Alligation लगेगा, सिर्फ इतना बता दो। फर्स्ट वाले पे ना, मतलब बेटा मेरे को सब कुछ परसेंटेज में मिल रहा है तो मेरे को सीपी ज्ञात करने में 1% का डाउट नहीं आएगा भैया, मजा आ जाएगा तुम्हें सवाल करके। इस प्रकार के सवाल करोगे तो भैया तुम्हारा सिलेक्शन कंफर्म होगा रे, मान के चलो छोटू। 25% का लाभ है, 10% की हानि है, 10% का लाभ दोस्तों इधर कहा गया। आइए मित्र बात करते हैं, ये 20% की बात करते हैं, ये 15% की बात करते हैं। 4:3 तुम्हें समझ में आया क्या? इतनी बात तुमको पल्ले पड़ी क्या? दोस्तों मैं ये समझ चुका हूं कि इन दोनों चीजों का जो कॉस्ट प्राइस है ना वो 4:3 में आएगा। आप ऑप्शन यहां भी लगा सकते हैं। देखिए क्या फर्स्ट वाले ऑप्शन में 4:3 है क्या? आप कहोगे नहीं है सर। क्या ये 4:3 है क्या? आप कहोगे नहीं है सर। 4:3 है क्या? नहीं है सर। उत्तर डी आ चुका है। लेकिन सर ऐसे नहीं, साबित करके बताओ सर, समय ऐसे नहीं, हमें तो सॉल्व करके बताओ। तो आप समझो आपको चीजें क्या क्या आनी चाहिए भाई, आप समझो। मैं इनका कॉस्ट प्राइस 400 और 300 मान लूं क्या दोस्तों? 400 और 300 मान लूं क्या? क्या फर्क पड़ता है? हाँ, हो जाएगा भाई, हो जाएगा। फर्स्ट वाली पर तुम्हें 25% का लाभ, सॉरी ये है, मैं इस बात को पढ़ रहा हूं यहां पे। फर्स्ट वाली पर हमें 20% की हानि हुई, 20% की, बेटा 20% की हानि 80 रुपए की हुई क्या? दूसरे वाले पर आपको 6% की हानि हुई, बेटा 6% की हानि मतलब 18 रुपए की हुई।
टोटल हानि तुम्हें 98 रुपए की हो रही है। टोटल हानि तुम्हें 98 रुपए की हो रही है। सवाल कह रहा है टोटल हानि 294 की हुई है। दोस्तों प्यारे मित्रों, 294 98 की वैल्यू हो गई दोस्तों, एक की वैल्यू आ चुकी है 3। एक्चुअल में ये 1200 था और ये 900 था, ये हमने लॉजिकल साबित भी कर लिया है। आशा करता हूं ये सवाल समझ में आ गया होगा। तुम्हें ये कारण पता होना चाहिए कि मैंने कौन सी जगह पर Alligation लगाया है और कौन सी जगह पर वैल्यू सिस्टम लगाया है। जब डेटा पूरा परसेंटेज में हो तो Alligation काम कर जाता है, जब डेटा ऐसा वैल्यू में आ जाए, कोई रुपया आ जाए, तो वैल्यू सिस्टम काम करता है। दोस्तों जितने बालक लाइव हैं एक बार लिख दो हेलो कि हाँ सर मजा आ रहा है सवाल करने में, तो हमें बहुत बढ़िया लगेगा बेटा। भाई बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, अल्टीमेट। कोई और भी आपके मित्र हों, दोस्त हों, उनको आप बेटा रिकमेंड कर सकते हैं मैथ की क्लास के लिए। अगला टॉपिक अपना जब आएगा परसेंटेज वाला, तुम देखियो तुमको सवाल करने का मजा आ जाएगा बेटा। यूट्यूब पे भैया एडवांस नहीं करवाएंगे यार। कल हमने इस प्रकार की एक सवाल की बात आपको बताई थी, किसको याद है? आप मुझे बताओ। देखो ए पर उसको लाभ हुआ 15% का, बी पर 25 का, सी पर 45 का। ए और सी से कुल लाभ इतना हुआ, तो पहले मैं बताऊं ए और सी पे Alligation लगाऊं क्या? पहले मुझे ए और सी पे टिकाना है मामला। अरे वाह गुरुजी बढ़िया बात है भाई साहब, मजा आ गया। 15 और 40 और 30 कर लेना बच्चों, ये बन जाएगा 10 और ये बन जाएगा 15, ये बनेगा 2 और ये बनेगा 3। एक बात तो समझ में आ गई भाई साहब, एक बात तो समझ में आ गई कि ए और सी 2:3 में होंगे, ए और सी 2:3 में होंगे। क्या ऑप्शन नंबर 1 में ये 2:3 तुम्हें दिख रहा है? मुझे तो नहीं दिखा गई।
ना। बी में तुम्हें 2:3 दिखा बेटा? मेरे को तो नहीं दिखा। सी में दिखा तुम्हें 2:3? मेरे को तो कोई नहीं दिखा। डी में दिख रहा है, चिल्ला चिल्ला के कह रहा है मैं उत्तर हूं। डी कह रहा है मैं उत्तर हूं, तुम मुझे टिक तो करो एक बार, तुम मुझे सॉल्व तो करो, मैं उत्तर हूं भाई, तुम मुझे घूरने की हिम्मत तो रखो। तुम सवाल को देखते ही नहीं हो यार। तुम बताओ इतने इठल्ले हो गई, छोड़ यार, नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। हो जाएगा, तुम कोशिश तो करो। अच्छा, इसका अगर अगला फेज करना हो तो अगला फेज भी कर पाओगे ना। अगर तुम्हें इसके आगे भी सवाल करने की कोशिश करनी हो तो तुम क्या करोगे, तुम A plus C को तो लिखना अलग, इस पर तुम्हें लाभ हुआ है 30% का, 30 30। B पर तुम्हें लाभ हुआ है 25% का, मिलाकर तुम्हें लाभ हुआ है 28% का। दोस्तों इधर देखो 3 करना है, इधर दोस्तों 2 करना है। A और C अगर 3 है तो ये 2 होगा, A और C अगर 3 दोस्तों ये 2 होगा। अब चेक कर लो, A और C 30 है तो ये 20 है, यानी बात आपकी सही है। आप ऑप्शन सेटिस्फाइड कीजिएगा, बात आपकी क्लियर। जैसा मैंने अभी सवाल किया था 25वां और 26वां दोनों सेम है ना बेटा? टिंग टिंग टिंग। आप पीडीएफ का ये मेरे खास बात देख पाएंगे, एक जैसे क्वेश्चन आपको एक साथ मिलेंगे, ताकि एक ही कंसेप्ट को दो बार पढ़ने पर ना वो बहुत अच्छे से माइंड में छप जाएगा, उसमें कभी डाउट नहीं आएगा। एक बार इस सवाल को पढ़ के बताओ, ये तुम्हें ऐसा लग रहा है आपने आज तक सवाल करते आए वही कर रहे हैं क्या? ये बड़ा वायरल क्वेश्चन है, ये बहुत वायरल क्वेश्चन है बेटा, आपको जगह जगह भांत भांत की हर क्लास में मिल जाएगा, जहां जाओगे वहां मिल जाएगा। X का औसत प्राप्तांक 83 है, Y का 76 है, Z का 85 है, X और Y का मिलाकर 79 है। भैया जहां तुम्हें दो चीजों का मिल जाए तुम समझ लो ये Alligation लगाने को दिया गया है। X का नंबर है कितना 83, Y का नंबर आपको दिया गया 76 और X और Y का मिलाकर दिया गया 79। दोस्तों क्या 3:4 बनना चाहिए क्या? कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है आपको सवाल करने में? अच्छा, एक बात तुमको और बोली, एक बात तुमको और बोली, Y और Z का मिलाकर औसत 81 है, Y और Z का औसत मिलाकर 81 है दोस्तों, Y और Z का औसत मिलाकर 81 है। तो Y का तुम्हें पता है 76 है, Z का 85 है, Y और Z का मिलाकर 81 है। क्या इनका अनुपात 4:5 आ गया क्या? मैं X अनुपात Y अनुपात Z को 3:4:5 कह सकता हूं क्या? क्या मैं ये 3 4 5 कह सकता हूं?
<laughs> अच्छा पेन नहीं लेना बेटा। बेटा आपने हाई किया, अपना हाई हाई तो बोलो पहले, पहले हाई करो, बात दूंगा फिर। ऐसे क्यों? वो तो बहुत देंगे ना, खत्म हो गया पानी, बम हो गया, देखा ही नहीं। ओले बेटा बम हो गया, ओले पानी है ही ना। ओ सॉरी। विजय से कह रहे हैं लड्डू कौन से स्टैंडर्ड में है? अरे मेरे भाई 1.5 साल की बच्ची है, तुम कहाँ उसको यार 5वीं क्लास में लगाओगे सीधा। नहीं बेटा नहीं नहीं, वो गिरेगा देखो पकड़ा। हाँ भाई, भाई एक बात सुनो बेटा, अब ये एक्स वाई जेड का आपको एवरेज आ गया 3 4 5, ठीक है। अब तुम्हें एक्स के नंबर भी पता है कितने हैं? एक्स के नंबर है जी 83, वाई के नंबर है जी 76 और जेड के नंबर है 85। आपको पूरी क्लास का एवरेज चाहिए, पूरी क्लास का, तो क्या बच्चों बताओ डेविएशन का तरीका आपके लिए बेस्ट रहेगा? भाई तुम ऐसा कर सकते हो, 83 का 3 से मल्टीप्लाई करके, 76 का 4 से मल्टीप्लाई करके, 85 का 5 से मल्टीप्लाई करके 12 से डिवाइड करना, उत्तर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन साहब इतना काम क्यों करते हो? मैं कोई संख्या मान लूं 80 मान लूं क्या, कुछ भी मान लो यार, 76 83 इनके बीच में मानना है मुझे, 80 मान लो। 3 ज्यादा है 3 बार प्लस का 9, 4 कम है 4 बार 16, 5 ज्यादा है 5 बार 25, बटा में कितना करना पड़ेगा 12। 34, 34 में से 16 गए 18, 18 बटे 12 आएगा 1.5, उत्तर आ गया 81.5। कर पाएंगे? देखो इसमें दो बार Alligation भी काम आ गया, डेविएशन भी काम आ गया। अगर आपने बेसिक से पढ़ा होगा तो सारा गेम कर पाओगे, सारी बात कर पाओगे। बच्चों इस क्लास के बाद में आपकी अगली क्लास इंग्लिश की भी है क्या? 3:30 बजे क्लास अंग्रेजी की भी है क्या?
अच्छा मैं सोचा था कि 10 मिनट और पढ़ लें। अच्छा बच्चों, आज अपने 4:30 बजे ना बेटा यूट्यूब पर भी क्लास है जिसमें हम रेशो एंड प्रोपोर्शन पढ़ रहे हैं। जिन बच्चों ने रेशो नहीं पढ़ा बेटा वो वहां से कंटिन्यू कर सकते हैं, रेशो बेटा पढ़ सकते हैं। आज आपको 4:30 बजे करा जाएगा और उसमें ना बेटा मैं देखता हूं कि लाइव वॉचिंग कम आते हैं, उससे मोटिवेशन नहीं मिलता हमें, तो ऐसा लगता है कि हमें यूट्यूब पे आगे वीडियो बनानी नहीं चाहिए। तो उसको अगर आप थोड़ा सा सपोर्ट कर दोगे ना बेटा तो फिर अपन आगे आगे देखना एडवांस भी लाएंगे, सब लाएंगे, उसमें अपन नंबर सिस्टम इसके बाद आने वाला है। अजीत वर्मा जी बेटा मैं इसीलिए स्टार्ट नहीं कर रहा ना, अभी बालक उस पर कम आते हैं, नया नया चैनल है अपना, तो नए चैनल पे बालक कम आते हैं तो वो एक मोटिवेशन नहीं मिलता। अगर थोड़ा सा आप उसमें कोऑपरेट कर देंगे, थोड़ा सा लाइव क्लास पढ़ लेंगे ना, तो हमें एक मोटिवेशन मिल जाएगा और चीजें का तब आएंगे बेटा। और बच्चों क्या बोलते हैं, आज शाम को 6 बजे आपकी डिवीजन की क्लास भी है। आज आपको 6 बजे डिवीजन की क्लास भी है बेटा, 6 PM पे आपकी डिवीजन की क्लास भी है। तो आप डिवीजन को शॉर्ट में कैसे करते हैं वो भी काम कर सकते हैं। वो क्लास बेटा अनअकैडमी प्लस पर होगी। डिवीजन की क्लास जो होगी वो सॉरी प्लस पे नहीं, क्या बोल रहा हूं, वो होगी स्पेशल क्लास। आज शाम को 6 से लेकर 7 बजे तक 1 घंटे की क्लास होगी, उसमें आपको बताएंगे डिवाइड करने की ट्रिक। उस क्लास का मैं आपको बेटा लिंक प्रोवाइड कर देता हूं, ये लो, ये अपना अनअकैडमी की आज की क्लास का लिंक है, मैंने ऊपर पिन कर दिया है। आज शाम को 6 बजे क्लास है और इसमें क्लास में जो बच्चे पढ़ेंगे मैं आपको एक हल्का सा गाइडेंस दे देता हूं कि उनमें आपको किस प्रकार की बातें देखने को मिलेंगी। एक मिनट रुक जाओ भैया, एक मिनट रुक जाओ बेटा। उस वाली क्लास में ना आपको जो कंटेंट मिलेगा, मैं आपको एक बार कहना चाहता हूं कि इस प्रकार के सवाल तुम्हें करवाए जाएंगे। अगर आप इन डिवीजन को 5-7 सेकंड में काट पाते हैं, देखो अगर आप इन मल्टीप्लाई को 5-7 सेकंड में काट पाते हैं फिर तो वो क्लास आपके काम की नहीं है। लेकिन अगर इन डिवीजन को लगता है कि हम इतने इजीली नहीं काट पाते, नहीं भैया ये सही है कि नए क्वेश्चन है बेटा, पिछली क्लास के सवाल नहीं है, these are new, ये उससे डिफरेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप इन डिवीजन को नहीं कर पाते हैं, बहुत अच्छे से काटना चाहते हैं, तो आप आज की क्लास 6 बजे की जरूर ज्वाइन कीजिए सब बालक। अच्छा सुनो एक बार, 29 नंबर सवाल, ठीक है बेटा, सुनो मेरी बात ध्यान से, मैं आपको इस टॉपिक की पीडीएफ प्रोवाइड करवा रहा हूं। अभी Alligation की पार्ट नंबर 2 की पीडीएफ दे रहा हूं। आप लोग सारे सवाल करने की कोशिश करना, जितने सवाल कर पाओ उतने बढ़िया बात है। कल अपना Alligation पूरा हो जाएगा बच्चों, और Alligation के पूरा होते ही ना, और ध्यान दीजिएगा, आप लगभग लगभग सवाल सारे कर सकते हैं बच्चों। आप ऐसा नहीं है कोई एक सवाल अटक जाए तो अगला करो ही मत। आप ना ईमानदारी से, शिद्दत से 60 नंबर तक के सवाल है बच्चों, इन सबको ट्राई जरूर करना। 60 नंबर तक के सवालों को कोशिश जरूर करना, सवाल आपसे हो जाएंगे। अगर कोई सवाल रह जाता है, कोई नहीं हो पाता, तो कल हम Alligation के पूरा होते ही परसेंटेज टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। अच्छे दिन आने वाले हैं। कल हम परसेंटेज स्टार्ट करने वाले हैं, कल हम प्रतिशतता स्टार्ट करने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी तक मान लो आपने रेशो में बीच में ज्वाइन किया था, कहीं दिक्कत आ रही थी, जो भी था, अगला टॉपिक जो आएगा ना वो परसेंटेज आएगा। और जनाब परसेंटेज का कंसेप्ट आपके काम आएगा SICI में, प्रॉफिट एंड लॉस में, तो आपको डेफिनेटली उन क्लासेस को कंटिन्यू करना है। बच्चों मैं आशा करता हूं कि मैथ का बैच आपका बहुत शानदार चल रहा होगा, आप इन चीजों को बड़े अच्छे से ऑब्जर्व कर रहे होंगे, समझ रहे होंगे बच्चों। फिर हम आगे मिलते हैं कल, आगे बढ़ते हैं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, तब करते हैं अगली बात। चलो, शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं 4:30 बजे दोस्तों यूट्यूब पे अपनी लाइव क्लास में 4:30 बजे। उस क्लास का लिंक आपको।